दोस्तों, किसी चलती ट्रेन या ट्रेन की चार्ट प्रिपेयर होने के बाद यदि कोई सीट खाली हो तो उसे हम कैसे बुक कर सकते हैं, इसके बारे में हम आईआरसीटीसी की वेबसाइट तथा एप्लीकेशन का इस्तेमाल करके समझते हैं। सबसे पहले हम ये समझते हैं कि किसी भी ट्रेन की चार्ट कितने घंटे पहले प्रिपेयर होती है। देखिए, आम तौर पर किसी भी ट्रेन की चार्ट उसके डिपार्चर टाइम से चार घंटे पहले, यानी उसके छूटने की टाइम से चार घंटे पहले तैयार की जाती है। लेकिन यदि वो ट्रेन सुबह की हो, सुबह सुबह छः बजे, सात बजे, आठ बजे, यानी ग्यारह बजे से अगर पहले की वो ट्रेन है तो उसकी जो चार्ट होती है वो पिछले रात को आठ से नौ के बीच में ही बन जाती है। आठ बजे, नौ बजे या दस बजे के आसपास वो बन जाती है। मैं एग्जाम्पल के तौर पे आपके सम, आपको समझाता हूँ। जैसे एक ट्रेन है उद्यान एक्सप्रेस, यह सुबह की ट्रेन है, मॉर्निंग मॉर्निंग की ट्रेन है, सुबह आठ बजे की। तो आपको क्या लगता है, अगर हम आईआरसीटीसी की वेबसाइट के अकॉर्डिंग देखें तो चार घंटे पहले तैयार होना चाहिए, यानी अगर यह सुबह आठ बजे की ट्रेन है तो मॉर्निंग में चार बजे इसकी चार्ट प्रिपेयर होनी चाहिए। लेकिन जब आप देखेंगे तो यह पिछले रात को नौ बजे के आसपास ही इसका चार्ट प्रिपेयर हो गया रहता है। मैं इसको दिखाऊंगा भी आपको। उसी तरीके से एक ट्रेन है महानगरी, जो रात को बारह बज के दस मिनट की ट्रेन है, तो इसकी चार्ट कब प्रिपेयर होती है? तो रात को ही यह आठ या नौ बजे के आसपास इसकी चार्ट प्रिपेयर हो जाती है। ठीक है, ओके। अब चलिए हम ये समझते हैं कि चार्ट बनने के बाद यदि सीट खाली हो तो उसे कैसे बुक करें। तो सबसे पहले हम वेबसाइट के माध्यम से समझते हैं। तो इसके लिए आपको कहाँ चलना होगा, तो आपको चलना होगा आईआरसीटीसी की वेबसाइट पर। तो चलिए मैं आपको ले चलता हूँ आईआरसीटीसी की वेबसाइट पे। तो आप गूगल पर जाइए और आईआरसीटीसी की वेबसाइट को लॉगिन कर लीजिए। लॉगिन करेंगे सबसे पहले। चलिए मैं यहाँ पर अपना यूज़र नेम, पासवर्ड और एक कैप्चा फिल कर देता हूँ, के टी नाइन डब्ल्यू। मैंने ये फिल कर दिया और मुझे ये चार्ट, ये पेज ओपन हो गया। अब यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको पी एन आर स्टेटस दिखाई देगा, चार्ट्स या वैकेंसी का ये ऑप्शन दिखाई देगा। तो आपको यहाँ जाना है चार्ट या वैकेंसी पर। ठीक है, अब आज क्योंकि डेट है, आज डेट है चार तारीख है और चार तारीख अभी रात के दस पचपन हो रहे हैं, तो रात के वक्त कौन सी ट्रेन निकलेगी? मान लीजिए महानगरी है, तो मैं महानगरी में, क्योंकि उसका चार्ट प्रिपेयर हो चुका रहेगा, महानगरी बारह बज के दस मिनट की ट्रेन है, उसका चार्ट प्रिपेयर हो चुका रहेगा, तो मैं देखना चाहूँगा कि अच्छा चार्ट प्रिपेयर होने के बाद क्या कोई सीट खाली है, तो मैं यहाँ पर या तो महानगरी ये नंबर डाल दूँ, महानगरी का नाम डाल दूँ, या उसका ट्रेन नंबर डाल दूँ। तो मुझे महानगरी का ट्रेन नंबर याद है जो बाईस बाईस एक सतहत्तर, जैसे ही आप डालेंगे यहाँ महानगरी आ जाएगी। अब क्योंकि महानगरी बारह बज के पाँच मिनट में चलती है, तो आज डेट चार तारीख है, बारह बजे से पहले चार तारीख है, और बारह बज के पाँच मिनट पर क्या हो जाएगा, बारह बज के पाँच मिनट पर ये पाँच तारीख हो जाएगा। तो मैं यहाँ डेट चेंज कर लेता हूँ पाँच तारीख। और फिर बोर्डिंग स्टेशन मैं कहाँ लूँगा, मान लीजिए ये सी एस टी से चलती है बनारस के लिए, तो मैं सी एस टी ले लेता हूँ और फिर गेट train chart पर क्लिक कर दूंगा। मैंने जैसे क्लिक किया, अब यहाँ आपको दिखाइए ये रिजर्वेशन चार्ट का ये पूरा का पूरा खुल गया ऑप्शन। और यहाँ देखिए चार्ट इसका कब प्रिपेयर हुआ है, बीस बज के अड़तीस मिनट। बीस बज के अड़तीस मिनट का मतलब होता है बारह आठ बीस, आठ बज के अड़तीस मिनट पर यह चार्ट प्रिपेयर हो चुका था। यहाँ पर लिखा है first class AC, second class AC, third class AC और स्लीपर क्लास। और नीचे आप देखेंगे तो यहाँ लिखा फर्स्ट क्लास एसी में जीरो बर्थ, यानी एक भी बर्थ खाली नहीं है। सेकंड क्लास में भी जीरो बर्थ, एक भी बर्थ खाली नहीं है। थर्ड क्लास में भी जीरो बर्थ, एक भी बर्थ खाली नहीं है। स्लीपर क्लास में भी जीरो, एक भी बर्थ खाली नहीं है। अगर आपको ये जानना है कि अच्छा ये जो स्लीपर क्लास है इसमें कहाँ से कहाँ तक ट्रेन में कोई सीट खाली हो सकती है, तो आप इस पर क्लिक कर दीजिए, जीरो बर्थ वाले पर क्लिक कर देते हैं। यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर देखिए सब दिखाई देगा कि फ्रॉम स्टेशन टू स्टेशन, यानी जलगांव से लेकर भुसावल तक के लिए एस वन में अट्ठारह नंबर जो मिडिल बर्थ है वो खाली है, आप उसे बुक करना चाहे तो बुक कर सकते हैं। उसी तरीके से पूरा जलगांव से बुरहानपुर के लिए है लोअर बर्थ, ये खाली है एस वन में फिफ्टी सेवन। ठीक है, नीचे स्क्रॉल करते जाएंगे तो आपको जो भी जहां से जहां तक कोई सीट खाली रहेगी वो आपको यहाँ पर दिखा देगा। अब मैं आपको एक ट्रेन का जो, जो सीट है उसे कैसे बुक करते हैं वो भी दिखा देता हूँ। ठीक है, मान लीजिए कि मुझे जलगांव से भुसावल तक जाना है, मान लेते हैं, और मैं यहाँ पर चाहता हूँ कि ठीक है, या मैं उसी ट्रेन में हूँ और मुझे कुछ ही दूरी तय करनी है, मैं चाहता हूँ कि एक दो घंटे की सफ़र है, मैं बैठ करके चला जाऊँ, तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, ऐसे ही ये साइट को ओपन करूँगा और यहाँ पर जाऊँगा, ये बुक वाला सेक्शन है, इस पर मैं क्लिक कर लूँगा। क्लिक करने के बाद ये ऑप्शन आएगा, उस पर ओके करना है, ओके हम कर देंगे और ये आपको I R C T C की ही वेबसाइट पर लेकर चला जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, क्योंकि आपने स्लीपर वाला ओपन किया है, स्लीपर पर क्लिक कर देना है और आप देखेंगे कि यह ट्रेन पाँच तारीख को चलेगी, तो पाँच तारीख में तीन सीट खाली है। कहाँ से कहाँ तक के लिए, यहाँ देखिए जलगांव से भुसावल के लिए, ये देखिए भुसावल और यहाँ से जलगांव। ठीक है, तो सुबह छः चालीस से सात बीस, यानी कि लगभग चालीस मिनट का यह सफ़र है। तो आप यहाँ चाहे तो बुक करना, बुक कर सकते हैं।
ठीक है, ये बात हो गई किसके थ्रू, ये हो गई हमारी आईआरसीटीसी के वेबसाइट के थ्रू। अब अगर आप चाहते हैं कि आपका जो वेबसाइट है कैसे ऑपरेट करना है वो नहीं समझ में आ रहा है, तो इसको मैं एप्लीकेशन के थ्रू भी बता देता हूँ। चलिए एप्लीकेशन के थ्रू जाने के लिए पहले हमें यहाँ से लॉग आउट हो जाना पड़ेगा, तो हम इसको यहाँ से हटा देते हैं। ठीक है, चलिए अब मैं आपको एप्लीकेशन पर ले चलता हूँ। तो सबसे पहले हम अपना एप्लीकेशन ओपन कर लेंगे। ये रहा मेरा आईआरसीटीसी का एप्लीकेशन और मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद यहाँ फिर से हमें क्या करना होगा, ये जैसे ही ओपन होगा इसको लॉगिन कर लेंगे। यहाँ पर हम लॉगिन, ये जो लॉगिन दिखाई दे रहा है इस पर क्लिक कर लेंगे। लॉगिन पर क्लिक करेंगे, उसके बाद अपना फिंगरप्रिंट लगा करके इसको वैलिडेट कर देंगे। जैसे ही वैलिडेशन हो जाता है इसका पेज ओपन होने दीजिए, फिर हम बताते हैं क्या करना है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आप देखेंगे तो पहला ऑप्शन है ट्रेन वाला, ट्रेन वाले पर क्लिक करेंगे और उसके बाद नीचे ये जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है चार्ट वैकेंसी, तो चार्ट वैकेंसी पर क्लिक कर देना है। अब यह आपको एक नए पेज पर ले जाएगा और वहाँ पर फिर से आपको ट्रेन का डिटेल डालना है। अब जैसे मैंने वेब पेज पर आपको मैंने महानगरी का दिखाया था, अब यहाँ पर मैं उड्डान का दिखाता हूँ, क्योंकि उड्डान जो है रात के सुबह सुबह वाली ट्रेन है, सुबह आठ बजे, और आज चार तारीख है, यानी कल सुबह पाँच पाँच तारीख को आठ बजे वो ट्रेन जाएगी और इसका चार्ट अमूमन अब प्रिपेयर हो गया रहेगा। और उड्डान का जो ट्रेन नंबर होता है उड्डान का, वो होता है हमारा ग्यारह, देखते हैं उड्डान का ट्रेन नंबर क्या है, ग्यारह, या मैं उड्डान लिख देता हूँ, ठीक है, चलिए मैं यहाँ उड्डान लिख देता हूँ, उड्डान, उड्डान देखिए ग्यारह जीरो थ्री जीरो वन, ये उड्डान का यहाँ से जाने का है, कहाँ से, तो ये देखिए मैं इस पर क्लिक करता हूँ, बोर्डिंग स्टेशन आपको दिखाएगा, ये सीएसटी से बेंगलुरु के लिए जाने का है। ठीक है, तो हमें चार तारीख में नहीं, कहाँ, पाँच तारीख में देखना है कि अच्छा पाँच तारीख को हमें सफ़र करना है और कहाँ से कहाँ तक के लिए जाना है, तो हम सीएसटी से लेते हैं और बेंगलुरु तक के लिए। उसके बाद हम ये जो गेट train chart है उस पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करेंगे तो इसमें भी देखिए दिखाई दे रहा है first class AC, second class AC, third class AC, third class economic और स्लीपर बर्थ। ठीक है, तो फर्स्ट क्लास एसी में एक सीट खाली है, सेकंड क्लास में दो सीट खाली है, थर्ड क्लास में दो सीट खाली है, इकोनॉमी में कोई सीट खाली नहीं है और स्लीपर में भी कोई सीट खाली नहीं है। अब यहाँ देखिए इसका चार्ट प्रिपेयर हो चुका है कितने बजे, इक्कीस बजे। इक्कीस बजे मतलब बारह आठ बीस एक इक्कीस यानी नौ बजे। नौ बजे सुबह की ट्रेन है, आठ बजे की ट्रेन है, ये सुबह आठ बजे की ट्रेन है, लेकिन इसका चार्ट प्रिपेयर हो चुका है कब, नौ बजे रात को, यानी आज ही हो चुका है चार तारीख को ही, और हमें पाँच तारीख को सुबह आठ बजे ट्रेन पकड़नी थी। अब हम देख रहे हैं कि यहाँ स्लीपर में तो जीरो बर्थ दिखा रहा है, तो हम देख रहे हैं कि देखना चाहते हैं कि अच्छा स्लीपर में कहाँ से कहाँ तक के लिए ट्रेन खाली है, तो हम उस पर क्लिक कर देंगे और आप जैसे स्क्रॉल डाउन इसको नीचे करेंगे तो आप देखेंगे सीएसटी से लोनावाल, लोनावला के लिए एस टू में फोर्टी थ्री नंबर खाली है, ठीक है। उसी तरीके से और नीचे जाएंगे तो पुणे तक के लिए आपको खाली मिल जाएगा, एस टू में सेवेंटी वन नंबर खाली मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद सी एस टी से पुणे और लोनावला, आमतौर पर इतने ही तक कि ये जो सीट है यहाँ पर स्लीपर में अवेलेबल है, इसके आगे की सीट अवेलेबल नहीं है। तो आप चाहें तो इसे सेम वैसे ही बुक पर क्लिक करके ओके कीजिए और जा करके आप उसे बुक कर सकते हैं वहाँ के लिए। बस आपको यहाँ जाना है, देखिए यहाँ पर उड्डान ये सीधा आ गया है और इस स्लीपर को रिफ्रेश कीजिए और यहाँ पर पाँच तारीख में देखिए आपको ये छः सीट दिखाई देगा। एक सौ पैंतालीस रुपये इसका चार्ज है और इसे आप बुक करेंगे तो आपको यहाँ देखिए सी एस टी से लेकर के लोनावला तक के लिए आपको ये सीट कंफर्म मिल जाएगी, ठीक है। तो इस तरीके से आप चार्ट प्रिपेयर होने के बाद भी सीट को बुक कर सकते हैं। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। आज के लिए इतना रखते हैं और बाकी की स्टोरी हम नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे।